वो सब ठीक है, लेकिन विदेशों में जो विग बनाने के लिए बाल बेचे जाते हैं, उनसे आने वाले पैसों का क्या? क्या ये शुर्दा का धंदा नहीं है? कांजी भाई, ऐसा सवाल पूचके आप इतिहास के प्रती अपनी अज्ञानता का ही प्रदर्शन कर रहे हो। और गायों की सेवा करता है, तो इसमें क्या बुरा है? ये शुर्दा का धंदा नहीं कांजी भाई, ये तो बेस प्रोड़क का धंदा है, ये तो अक्लमंदी की बात है, चलो आजे जी, क्या नाम बता है? आजे क्रिशन जी, माना इन बालों से समाज में कुछ फाइदा हो परन्तु आप जुझे बात बताएं, भगवान तो सब जगए है, है ना? आज बिल्कुल, तो मंदीर में जाके उन बत्तर को पूझने की क्या हो शक्ता है? एक बात बताओ, जब भगवान सब जगए हैं, तो मंदिर में क्यो नहीं? ये मिन तो से, भगवान सब जगए हैं पर मंदिर में नहीं अजीब बेव कोफी है कांजी भाई आप पानी तो पीते होंगे ना कैसे पीते हो कैसे पीता हूँ मतलब मेरा मतलब है आप किस में पानी पीते हो अरे भई जैसे अभी आपने पिया वैसे गिलास में कांजी भाई गिलास में क्यों पीते हो पानी पानी त तो सब जगे है न वही हाइड्रोजन वही ऑक्सिजन तो हवा में भी है तो आप डिरेकली ऐसा हवा में से ऐसे क्यों नहीं पीते पानी आप इस कोड में कैसी पागलो जैसी बाते हो रही है कोई हवा में से पानी कैसे पी सकता है एक्जेक्ली कांजी भाई एक्जेक्ली जैसे पानी हर जगे है पर उसे पीने के लिए इस विलास की अवशक्ता होती है ठीक उसी तरह भगवान भी सभी जगे है परन्तु उन्हें मूर्त सबें पड़े किसी भी पत्र को पूछ सकते हैं कांजी भाई आपने कभी प्रेम पत्र लिखा है क्या प्रेम पत्र प्रेम पत्र हाँ लिखा है तो तो कांजी भाई उस जमाने में आपने इमेल तो नहीं किया होगा ना तो कैसे डाला आपने मैंने पोस्ट किया था पोस्ट कि अरे हाँ, पक्क्या कांजी भाई, अरे हाँ, बोला ना मैंने आपको, point to be noted माई लॉड, कांजी भाई अपने सारे प्रेम पत्र सरकारी post box में ही डालते हैं, माई लॉड, I will come to this point later, अच्छा कांजी भाई, सुना है, सुनवाई के बाद आपके पास बहुत पैसा आया है, कांजी भाई, जरा मुझे एक हजार का नोट तो दो ना, माई लॉड, ये क्या चल दा है, कांजी भाई, दो तो सही, मैं आपको वापस कर दूँगा, ये लो, कांजी भाई, हजार का नोट, अरे क्या ये पागल हो गया है, क्या कांजी भाई, ये तो आपके नोट से भी बड़ा है, पूरे A4 साइट का है, अरे कांजी भाई, आपने मेरा नोट क्यों फाड़ दिया, अरे क्यों मतलब गया, ये नोट, इसकी कोई वैल्यू है, अरे ये गौर्मेंट से ऑथराइज है, पॉइंट टू बी नोटेड माई लॉड, तो कांजी भाई, जिस तरह आप कोई भी लाल डब्बे में पत्र न नहीं किया गया हो, और उस authentication process को ही प्राण प्रतिष्था कहते हैं कांजी भाई, प्राण प्रतिष्था, माना, माना की मूर्ति रूपे भगवान की फूजा हो सकती है, लेकिन इसके लिए इतने बड़े-बड़े मंदिरों की क्या हो सकता है, जब हजारों बिखरी बार प्रतिष्था, मेरा इस कोट से यह प्रश्ण है, क्या वाकई मंदिरों और लोगों के भूखे मरने में जरा सा भी संबंध है, अगर हमें वाकई लोगों के भूखे मरने की चिंता है, तो ये बड़े-बड़े छेटर, मॉल, आईपियर, बल्ड कप, फिल्म फैर बात आती है, तभी क्यों गरीबों की याद आती है, अगर उस धन्राश्ची का थोड़ा सा भी भात, गरीबों को खिलाने में लगाया होता, तो पूरे विश्व की भूख की समस्याहल हो जाती, जादा दूर क्यों जाते हो जाता है, ओमाई गॉड मुवी बनी 20 करोड रु मेरा ये प्रश्ण है, इसमें से कितना परसेंट भूखे गरीबों पर खर्च किया गया? 100%? Possibly नहीं, 50? नहीं, 25%? 25? माई लॉड शायद तिर्फ 0%? और इनहीं कांजी भाई से ही पूछ लीजिये, इन्होंने मुआपजे के एक करोड में कितना परसेंट गरीबों को दान किया? माई लॉड ये मूवी कहती है कि धर्म श्रद्धा का धंदा करता है, बलकि असलियत तो ये है माई लॉड कि इस मूवी ने श्रद्धा की निंदा का धंदा किया है, माई लॉड श्रद्धा की निंदा का धंदा, और वो भी पूरे साथ करोड में